वीना मैम, New Zealand की स्थिति अभी कैसी है? क्योंकि New Zealand लगातार वीजे दे रहा है।
देखो मैं आपको बता हाँ जी, हाँ जी। मैं एक चीज़ आपको बताती हूँ। अ, New Zealand में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम कहाँ आ रही थी फंडिंग की। कि फंड मान लीजिए 3 साल का कोर्स है तो बहुत ज़्यादा देख रहे थे, टोटल देख रहे थे। उसका सॉल्यूशन क्या आया कि जो भी बच्चे 1 ईयर, 2 ईयर या 3 ईयर, क्योंकि वीज़ा 1 ईयर का यहाँ से लग के जाता है, फिर सेकंड ईयर बच्चे का अ, जो आगे कंटिन्यू होता है। लेवल 5, 6, 7 बोला जाता है। तो हम क्या करते हैं जिनके पास पैसे कम हैं, तो उनको लेवल 5 में भेज दिया और फिर आगे बच्चा वहाँ सेकंड ईयर में फिर से अपना कन्वर्ट करा लेता है। तो उसमें मेरे ख्याल आपको 25-30 लाख 6 महीने पुराने अगर रखे हैं या 3 महीने पुराने हैं, तो वो बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, इनकम टैक्स रिटर्न्स हम उनकी थोड़ी स्ट्रॉन्ग मतलब हमें स्ट्रॉन्ग चाहिए, तो जिन बच्चों की थोड़ी सी इनकम टैक्स रिटर्न ठीक है और सेविंग्स थोड़ी सी पुरानी है, तो वो अप्लाई कर सकते हैं। जैसे पीछे आ गया था 70-80 लाख तक भी दिखाने को बोल रहे थे, लेकिन उसके सोल्यूशन ये निकले कि लेवल 5 में हम भेज देते हैं अगर आपके पास पैसा कम है। मास्टर्स वालों के लिए तो वैसे कोई दिक्कत नहीं आती, क्योंकि New Zealand में मास्टर जो है 1.5 इयर्स की भी है कुछ यूनिवर्सिटियों में, तो उसको फंड थर्टी लाख के अराउंड दिखा के वो जा सकते हैं। हाँ, अगर फाइनेंशियल्स ठीक है, फाइनेंशियल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो New Zealand visa ऑलमोस्ट 100% दे रहा है। और सबसे प्लस पॉइंट क्या है New Zealand visa का कि जो बच्चे हैं मतलब अगर New Zealand में, तो वो जो फीस है वो फीस वीज़ा के बाद जाने का लिए एक मेडिकल होना है, एक पीसीसी होना है और एक embassy फीस, दैट्स ऑल. मेरे ख्याल 20,000 के अराउंड का इनका सारा खर्चा आता है, तो 20,000 वीज़ा से पहले। तो बाकी सारी फीस या सब कुछ सब वीज़ा के बाद देनी है। तो New Zealand एक बच्चे का ड्रीम डेस्टिनेशन होना चाहिए। रीज़न बीइंग New Zealand का एक तो क्लाइमेट हार्श नहीं है कि बहुत ठंड पड़ रही है या बहुत गर्मी, ऐसा नहीं है, बहुत ब्यूटीफुल वेदर है। एंड जो है आप देखो जितना पीसफुल और जितना सुंदर कंट्री है New Zealand, वर्ल्ड में आपको कहीं नहीं मिल सकता, इतना साफ सुथरा कंट्री है। और कभी आपने नहीं सुना होगा कि New Zealand वाले जो है लाख फाइलें लगवा रहे हैं, 2 लाख, एक बड़ा लिमिटेड बच्चा लेते हैं और मतलब वो इन्होंने शुरू से मेंटेन किया हुआ है कि बड़ा ही एक अच्छे से बस जो फाइनेंशियली स्टेबल है उन बच्चों को वीज़ा देंगे, क्योंकि वो अपनी कंट्री में कुछ भी ऐसा कि बच्चा जो है हैंड टू माउथ है, फिर वो पढ़ नहीं पा रहा है, ऐसा नहीं। हाँ, एक बच्चे का बजट हो और 25-30 लाख तो आजकल हर फैमिली अपना थोड़ा सेविंग करके रखती है, और नहीं है तो फिर वो लोन के थ्रू जा सकते हैं, चाहे 100% लोन हो, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोन जो है सिक्योर्ड लोन होना चाहिए, अनसिक्योर्ड नहीं।
सिक्योर्ड लोन मीन्स जिसमें प्रॉपर्टी प्लेज की हो। वो ऐसे वाला लोन देखते हैं, अनसिक्योर्ड जो आजकल बैंक्स दे रहे हैं, वो शायद वो एक्सेप्ट नहीं करते। बाकी New Zealand में क्या है 5.5 बैंड वाला बच्चा भी लेवल 5 के लिए अप्लाई कर सकता है। जो कि हमें प्रॉब्लम क्या आती है अ, कनाडा में 5.5 नहीं जा सकता। ऑस्ट्रेलिया में 5.5 नहीं ले उनके लेजिस्लेशन के हिसाब से 5.5 अ, ले सकते हैं, लेकिन यूनिवर्सिटी आपको 5.5 में एडमिशन नहीं देंगी।
बिल्कुल ठीक है। सो, लगातार इस लाइव शो के जरिए और इन वीडियोस के जरिए आप वीना मैम से आप संपर्क कर सकते हैं nine two one six two three four two zero nine. Thank you so much Veena ma'am, thank you so much.
Thank.